नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का विजन अकैडमी मैं नाम विशाल और दोस्तों मैट्स की तैयारी के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोसो यदि आप खंतिक्षा अदिकारी, संक्षा अधिकारी या फिर शहायक शंक्षा संक्षा अधिकारी, उस्क्षा भर्क्ति, परिक्षा के तयारी कर रहे हैं तो दोसो यह वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत इस ठाध फाइदामांध होने वाला है कि दोसो आज किस वीडियो हम पढ़ने वाले है Algebraic Identities and Formulas यानि कि बीजगनित के सूतर और Formulas दोसो उसके उपर आधारित कुछ प्रश्ण को हम solve करने वाले जिसके लिए हम tips और tricks भी देखने वाले हैं तो दोसो बहुत important वीडियो होने वाले हैं अब ही लोगों लिए math related तो चलिए दोसो शुरुवात करते हैं हमाई इस वीडियो की लेकिन दोसो यादि आप सबसे पहली बार हमाई चैनल पर आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा तो दोस्तो यहाँ पर आपको इसका यह जो दिया गया है इसका आपको मान बताना है देखिए दोसो बहुत यह आसानी साब इसको मान बता सकते हैं देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए दोस्तो यहाँ पर जो use होने वाला है वो board math rule और दोस्तों अगर आप board mass rule नहीं जानते हैं तो मैंने इसको मेरे पिछले वीडियो में explain किया आप यहाँ पर जाके click करके उस वीडियो पर जाके देख सकते हैं यह board mass rule क्या होता है अब देखिए दोस्तों यहाँ पर ध्यान से देखिए यह एक multiplication का यहाँ पर term है यहाँ पर यह multiplication का term है यहाँ पर यह multiplication का term है अब दोस्तों इसको साथ में अगर आप ध्यान से देखते हैं तो 4.7 इन तीनों में common है ठीक है तो 4.7 common है तो क्या कर सकते हैं 4.7 common निकाल सकते हैं 4.7 बहार common निकाल लिया multiply करना है और क्या इसके अंदर क्या बचेगा 13.23 प्लस 9.43 प्लस 77.34 और दोस्तों इन सभी को अगर आप add करेंगे तो क्या मिल जाएगा आपको इन सभी को add करने बाद चलिए दोस्तों देखते हैं क्या मिलता है हमको देखे दोस्तों 4 प्लस 3 प्लस 3 कितना हो जाएगा ये 10 हो जाएगा दोस्तों देखते एगा जेखे दोस्तों अगला प्रश्चन देखते हैं दी दोस्तों यहांब आपको दीआ गए 5 इंट No 1 उपन 2 इनट 2 5, 1 upon 4, minus 1, 1 upon 2 कमांद क्या होगा दोस्तों, यहाँपे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अध्यान से देखेंगे तो यह जो है दोस्तो यह A+, A-B का फॉरमूला बन रहा है यहाँवरे अध्यान से देखें, यह A है तो यह भी A है, यह B है तो यह भी B है दो साथ में आप इसको यूज कर सकते हैं अब यूज कर सकते हैं दो export a2-b squire का एक प्लस यह phi original a-b ही है एसको साथ में आप उसको use कर सकते हैं डार्यक्ट्लिस फॉर्मुले में दो दोस्तों कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं, जान लेते हैं, देखिए अभी क्या हो जाएगा यह, 5, 1 upon 4, इसका square, minus, 1, 1 upon 2, इसका square, तो अभी क्या हो जाएगा दोस्तों, इसको simplify कर लेते हैं, देखिए, mixed fraction है यह, इसको simplify कर लेते हैं, तो 5, 4 is 20, 20 plus 1, 21, 21 upon 4, इसका square, minus, 2, 1s are 2, 2 plus 1, 3, 3 upon 2, इसका square, तो यह बराबर कितना हो जाएगा, 21 का square करेंगे दोस्तों कितना है, 441 upon 16, minus 9 upon 4, तो यह क्या कितना हो जाएगा दोस्तों, अब देखिए, यहाँ पे यह 4 है, यह लेकिन 16 है, डिनॉमिनेटर में, इसको हम क्या 16 बना सकते हैं, ठीक है, 44 से multiply कर दिया है इसको, अभी क्या हो जाएगा दोस्तों, 441 minus 946, 36 upon 16 हा जाएगा, तो इसको minus करेंगे, कितना मिल जाएगा दोस्तों, इसको minus करेंगे, तो मिलेगा हमको, 405 upon 16, मतलब कि यहाँ पे, और 405 upon 16 को दोस्तों, वापस से mixed fraction बनाना है, तो बहुते simply बना सकते हैं, इसको, कितना बन जाएगा, यह जाएगा, कितने से, 2 से जाएगा, 32, 16, 32, 32, बचेंगे, 8, 5, 85, तो 5, 25, और सेश कितना बच जाएगा, 5, तो 5 सेश बच गया, तो मतलब कि 25, 5 सेश और 16, तो option C यहाँ पे, सही option है, ठीके दोस्तों, चलिए अगला प्रशन देखते हैं, दे 25.732, प्लस 15.732, और 25.732, माइनस 15.732, अब इसका मान बताना आपको, बहुत ही आसानी से आप बता सकते हैं, यहाँ जो सूतर है, यही उस हो रहा है, ठीके दोस्तों, अब देखिए इसको माइनस कर देते हैं, देखिए 732, 732 यहाँ पे common है, मतलब कि माइनस में हड बचेगा, तो बचेगा कितना है, यहाँ पे सिफ 10 बचेगा, और यहाँ पे इसको add कर देते हैं, तो 2, 2, 4, 3, 3, 6, 7, 7, 14, एक बचेगा, 5, 5, 5, 10, 11, 1, 1, और 1, और 2 कितना हो गए, 3, 3, 3, 4, ठीक है, तो यह इतना है, इसको multiply कर रहे हैं, 10 से, तो कितना मिलेगा दोस्तों, 4, 1, 4, 0.64, ठीक है दोस्तों, मतलब option A यहाँ पे जो है, वो सही answer है, चलिए दोस्तों अगला प्रशन देखते हैं, 7.55 into 7.55, minus 2 into 7.55 into 2.55, plus 2.55 into 2.55, ठीक है दोस्तों ध्यान से देखिए, तो यहाँ पे दो numbers repeat हो रहे हैं, 7.55, 2.55, अगर इसको हम A पकड़ लें, इसको हम A, B into B हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पे क्या है, plus, और यहाँ पे क्या है, 2, यहाँ से देखिए दोस्तों, यह जो formula बनता है, वो A minus B the whole square का formula है, यानि कि A square minus 2 AB plus B square, तो यहाँ पे आप सिंपली क्या कर सकते हैं, 7.55 minus, कितना करना है आपको, 2.55, इसका the whole square कर देंगे, तो आ अगर आप minus करेंगे, कितना मिलेगा, 5555 cancel हो जाएगा, 7 मसे 2 गया, तो कितना बचेगा, 5, 5 का square करेंगे, कितना मिलेगा, 25, इसका answer क्या आगया, D आगया, ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रशन देखते है, 0.245 into 0.245 plus 6.55 into 6.55 plus 2 into 0.245 into 0.655, लेकि दोस्तों, ध्यान स इसको, यह क्या बन रहा है, यहाँ पे, यह A square बनता है, इसको देखे ध्यान से यह क्या बनता है, यह B square बनता है, और इसको देखे ध्यान से यह क्या बनता है, यह 2AB बनता है, देखे दोस्तों, यहाँ पे जो formula use हो रहा है, यह है A plus B the whole square का, यहाँ पे गलती से print हो गया है, a plus b the whole square का formula है a square plus b square plus 2ab ठीक है दोसों तो यहाँ आपको simply क्या करना है a plus b को add कर दे रहा है तो 0.245 plus 0.655 और इसको square करना है तो 5 plus 5 0 4 plus एक बचे का यहाँ पे तो 4 plus 1 5 5 plus 5 0 फिर से एक बचेगा तो इक इतना हो जाएगा 6,2,8,8,1,9 और decimal आ जाएगा यहाँ पे इसको अगर आप square करें कितना मिलेगा आपको दोस्तों 0.81 ठीक है दोस्तों मतलब यहाँ पे आपका option जो है पहला option सही है ठीक है दोस्तों चलिए अगला प्रशन देखते है 0.1 का cube plus 0.2 का cube plus 0.3 का cube minus 3 into 0.1 into 0.2 into 0.3 0.1 का square plus 0.2 का square plus 0.3 का square minus 0.1 into 0.2 minus 0.1 into 0.3 minus 0.2 into 0.3 दोस्तों यहाँ पे एक formula बनता है यह actual में है formula जो यहाँ पे use हो रहा है वो है a cube plus b cube plus c cube minus 3 a b c यहाँ पे देखिए ध्यान से दोस्तों और यहाँ पे देखिए नीचे क्या है यहाँ पे a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus a c देखिए दोस्तों अगर आप इसको इस side इसके denominator में लेकि आ जाएं तो आपको कुछ इस तरीके का formula मिल जाएगा यानि कि इसमें simply आपको करना क्या है a plus b plus c को आपको find करना है तो a plus b plus c को आप बहुत ही आसानी से find कर सकते हैं 0.1 plus 0.2 plus 0.3 इसको add कर दीज़े जो भी answer आता है वही इसका answer होगा इसका answer क्या होगा दोस्तों इसका answer होगा option b 0.6 इसका सही answer होगा ठीक दोस्तों चलिए अगला प्रशन देखते हैं 17.3 into 17.3 into 17.3 plus 7.3 into 7.3 into 7.3 17.3 into 17.3 minus 17.3 into 17.3 plus 17.3 into 17.3 देखिए दोस्तों यहाँ पे कुछ अलग सा question बन रहा है लेकिन इसका भी हम solve कर सकते हैं बहुत ही आसानी से ध्यान से देखिए दोस्तों यह जो formula यहाँ पे बन रहा है वो है a cube minus b cube का formula कैसे है दोस्तों देखिए यहाँ पे देखिए यह क्या हो जाएगा यह यह तीनों मिलाकर क्या बन जाएगा a cube ठीक है यह क्या हो जाएगा b cube ठीक है दोस्तों और denominator में देखिए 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 उसको क्या है यहाँ पे यह क्या है a square और यह क्या है दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों अगर आप इसको इस साइट इसके डिनॉमिनेटर में लेकि आ जाए तो क्या मिल जाएगा आपको a3 प्लस b3 अपॉन क्या मिल जाएगा आपको a2 माइनस a b प्लस b2 तो आपको simplify क्या करना a प्लस b मतलब कि 17.3 और 7.3 मिलागा कितना होता है दोस्तों 17 और 7 कितना हो जाएगा हो जाएगा कितना 24 24 और 24.6 मतलब कि यहां पर आपका option d सही answer है ठीक दोस्तों चलिए अगला प्रशन देखते हैं देख दोस्तों यहां पर आपको उसका तो 0.4 का double क्या होता है 0.8 0.2 का double क्या होता है 0.4 इसमें आपको समान बताना है मतलब कि यहां किसे आप common ले सकते हैं देख दोस्तों अगर आप यहां से सबको common लेंगे तो क्या मिलेगा आपको आपको 0.4 को 2 से multiply करना पड़ेगा 0.4 को 2 से multiply करेंगे तो आपको यहां पर 0.8 into 0.8 into 0.8 मिले मतलब कि कुल मिला कि आपका तीन बार 2 multiply हो रहा है तो तीन बार 2 multiply होगा तो कितना मिलेगा आपको 8 मिलेगा आठ यहां से भी common आठ यहां से भी common निकलेगा तो आठ common निकाल कि अब को ultimately क्या मिलेगा 0.4 into 0.4 into 0.4 plus 0.2 into 0.2 into 0.2 और upon यही same चीज नीचे भी रहेगी और इसका square तो दोस्तों अभी यहां पर होगा क्या 8 का भी square होगा यहां पर तो इसमें होगा क्या यह और यह denominator cancel हो जाएगा 8 का square होगा 8 का square क्या मिलता दोस्तो 64 मतलब कि यहां पर आपको option A सही option है ठीक है दोस्तों चलिए अगला प्रशन देखते हैं देखें दोस्तों एक विद्यार्थी को निम्न भिन को सरल करने को कहा गया 0.5 into 0.5 into 0.5 into 0.5 into 0.3 into 0.3 into 0.3 0.1 into 0.1 minus 0.045 0.5 into 0.5 into 0.5 plus 0.3 into 0.3 देखें दोस्तों इसको सरल करने हो कहा गया अगर आप इसको ध्यान से देखते हैं तो यहां पर क्या बनता है दोस्तों यह बनता है A क्यूब प्लस B क्यूब प्लस C क्यूब माइनस 3ABC तो यहां पर माइनस 3ABC बनता है और दोस्तों यहां पर देखें दोस्तों क्या बनता दोस्तों यदि आप यहां पर माइनस 3 ABC को कल्कुलेट करें तो आपको यही वैल्यू मिलेगी तो दोस्तों यहां पर ध्यान से देखिए आपको सिंप्ली आपको करना क्या है ए प्लस बी प्लस सी की वैल्यू आपको फाइंड करनी है ए प्लस बी प्लस सी की वैल्यू आपको फाइंड कर सकते हैं जो की बराबर कितना होगा 0.9 के बराबर होगा लेकिन दोस्तों विद्यार्थी ने 0.45 लाया अब 0.45 दोस्तों 0.9 का क्या ह है मतलब कि कितना प्रतिशक्त का अशुद्ध है या अंसर 50% से अशुद्ध है तो मतलब आहां पर option B सही option है ठीक है दोस्तों चलिए अगला प्रशन देखते हैं और आखरी प्रशन देखते हैं देखे दोस्तों इस प्रशन में 0.8 का cube प्लस 0.2 को आप A plus B करेंगे तो कितना मिलेगा आपको 1 मिलेगा 0.8 और 0.2 को अगर आप एड करते हैं तो कितना मिलता है एक मिलता है मतलब कि दोस्तों इसको अगर आप एक से multiply करेंगे तो भी answer आपका सेमी रहने वाला है तो दोस्तों मतलब कि आप आप फॉर्मॉला इसको यूज कर सकते है अब देखिए दोस्तों यहाँ पर इसको add कर देंगे तो कितना मिलेगा आपको यह मिलेगा आपका नचाँ कर दोस्तों मिलेगा आपको यहाँ पर इसको यहाँ लिदा कर देंगे अखिए अवच्वचन आपका कर देंगे दोस्तों इसको एफ दोस्तों मॉपचन